शायत तो अनु पता नी होएगा इस्तरी यां पुर्शा नळो वद सुन्दर क्यों नजरों दियें? शायत तो अनु ख्याल नी होएगा इस्तरी दी शक्सियत विच एक राउंडनेस एक सुडॉलता क्यों दिखाई दन्दियें? वो पुर्ष दी शक्सियत विच क्यों नहीं दिखाई देंदी शैत तो नुख्याल नी होएगा कि इस्तरी दी शक्सियत एक संगीत एक निरित एक इनर डांस इक अंदरूनी नाच क्यों नजर आउंद है जो पुर्ष नहीं होंदा छोटा जा कारण है बहुत बड़ा कारण नहीं है मांदे पेट्च जो बच्चा पहला अनू बन दे है उस पहले अनू चौवी जीवानू पुर्ष दे होंदे है चौवी जीवानू इस्तरी दे होंदे है जे कर चौवी चौवी दे दोमें जिवानू मिल दे है ता अठताली जिवानू आंदा पहला सेल त्यार हुन दे है। अठताली सेल नाल जो प्राण प्यादा हुन दे है वो इस्तरी दा स्रीर बन जन दे है। उदियां दो में बावां, चौवी-चौवी सेल्दियां हुन दियां, balanced, संतोलित, पुर्षदा जो जिवान हुन दै, उस संताली जिवान वांदा हुन दै, एक पासे चौवी हुन दै, एक पासे तेई, बस ए बैलेंस टुट गया, उत्थों तो इन शक्सियत दा संतोलन टुट गया, हार्मनी टुट गी, इस्तरी दे दो में पालड़ी, शक्सियत दे बराबर संतोलन दी हन, उस नले इस्तरी दी सारी सुंदरता, उदी सो डॉलता, उदी कला, उदी शक्सियत दा रस, उदी शक्सियत दा काब पैदा हुंदे, ते पुर्ष दी शक्सियत वेच जरा कू कमी है, उदा एक पलड़ा चौवी जिवानु अंतो बनिया है, मान तो जो जिवानु मिल दा है, वो चौवी दा बनिया होया है, पुर्ष तो जो मिल दा ह पुर्ष दे जिवानु हांच दो तरां दे जिवानु हांच चोवी सेलां वाले तेई सेलां वाले जिवानु जेकर मां देई चोवी सेलां वाले जिवानु नाल मिल दे हां ता पुर्ष दा जनम होंदे हैं एसले पुर्श विच एक बेचेनी जिन्दगी पर बनी रन्धी है, एक intense discontent बनेया रन्ध है, की करां, की ना करां, एक चनता, एक बेचेनी, एक अरलमा, ओक अरलमा, पुर्श दी जो बेचेनी हैं, एक छोटी जी कटना तो शुरू हंदी है, ते ओ कटना है कि उधि एक पाल दता पुरी है तन्वार